नमस्कार, स्वागत है आपका Jansatta में। मैं कृष्णा शुक्ला लेकर आई हूं आपके लिए देश दुनिया की बड़ी खबरें। राजस्थान में सीएम अशोक गहलोत और सचिन पायलट के बीच छिड़ी रार फिर से तेज हो गई है। दरअसल अशोक गहलोत ने सचिन पायलट खेमे के विधायकों पर आरोप लगाया है कि भाजपा कार्यालय से पायलट समर्थक विधायकों को 10 करोड़ रुपए मिले थे। गहलोत ने कहा कि मेरे पास इस बात के सबूत भी हैं। मालूम हो कि राजस्थान में अशोक गहलोत और सचिन पायलट खेमे के बीच रस्साकशी अक्सर देखने को मिलती है। वहीं गुरुवार 24 नवंबर को सीएम अशोक गहलोत ने एनडीटीवी से बात करते हुए आरोप लगाया कि राजस्थान में कांग्रेस सरकार को अस्थिर करने के लिए पायलट खेमे के विधायकों ने भाजपा से 10 करोड़ रुपए लिए थे। गहलोत से सवाल किया गया कि अगर पार्टी हाईकमान सचिन पायलट को सीएम बनाना चाहे तो? इस पर उन्होंने ये भी कहा, सचिन पायलट को सीएम के तौर पर स्वीकार नहीं किया जाएगा। जिस शख्स ने बगावत की हो, जिसके पास 10 भी विधायक का समर्थन ना हो और जिसको गद्दार का नाम दिया गया हो, उसे कैसे स्वीकार किया जा सकता है। श्रद्धा हत्याकांड मामले को लेकर अब राजनीतिक बयानबाजी तेज हो चुकी है। ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन यानी कि AIMIM के प्रमुख असदुद्दीन Owaisi ने गुरुवार यानी कि आज को भारतीय जनता पार्टी यानी कि भाजपा पर इस मुद्दे को धार्मिक रंग देने का आरोप लगाया है। असदुद्दीन Owaisi ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी इस मुद्दे को लेकर सियासत बिल्कुल गलत कर रही है। उन्होंने कहा कि ये लव जिहाद का मामला है ही नहीं, ये महिला की हत्या, उस पर जुल्म, अत्याचार और वाकया है, इसे इसी तरह देखा जाना चाहिए। हमने इसकी निंदा की। Owaisi ने कहा कि देश के मर्दों के दिमाग में महिलाओं पर जुल्म करने की बीमारी है, उनके दिमाग का इलाज कराना चाहिए। Owaisi ने दिल्ली में चुनाव प्रचार के दौरान इस घटना को धार्मिक रंग देने के लिए असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा पर भी निशाना साधा। बता दें कि इसके पहले 20 नवंबर को असम के मुख्यमंत्री शर्मा ने कहा था कि भारत को समान नागरिक संहिता और लव जिहाद के खिलाफ कानून की जरूरत है। दिल्ली नगर निगम चुनाव में रोड शो के दौरान असम के मुख्यमंत्री ने कहा था कि भारत को आफ्ताब श्रद्धा हत्याकांड के आरोपी जैसे व्यक्ति की नहीं, बल्कि भगवान राम जैसे व्यक्ति की, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसे नेता की जरूरत है। श्रद्धा वालकर मर्डर केस को लेकर भोपाल से भाजपा के सांसद साध्वी प्रज्ञा का एक और बयान सामने आया है। सांसद साध्वी प्रज्ञा ने कहा है कि देश में फैल रहा लव जिहाद का जहर हमारे लिए कलंक है, इसको मिटाना है और जागरूकता लानी है, हम सबकी जिम्मेदारी है ये, क्योंकि हिंदू कभी भी इस तरह के काम नहीं करता है। 18 मई 2022 को आफ्ताब पूनावाला ने अपनी live in partner Shraddha Walkar की गला घोंटकर हत्या कर दी थी, जिसके बाद उसके शव के 35 टुकड़े किए और फिर 3 हफ्ते तक शव को फ्रिज में रखा रहा। सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कहा है कि इसमें जागरूक करने के लिए लड़कियों को ये बताना होगा कि आप हिंदू हैं और हिंदुओं में ही विवाह कीजिए, ये लव जिहाद है, इससे बचिए। सांसद ने आगे कहा कि हम एक सन्यासी हैं और हम जब प्रेम करते हैं तो पूरी तरह उसमें समर्पित हो जाते हैं। इसे प्रेम और समर्पण कहा जाता है। हम पूरी जिंदगी प्रभु के लिए लगाकर समर्पित कर देते हैं, लेकिन प्रेम की परिभाषा को लव जिहाद कर दिया गया है और ये एक पाप है। अभी के लिए बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहिए Jansatta के साथ। धन्यवाद।